लेकिन आपको लग नहीं रहा कि असल मुद्दों से ये चुनाव जो है थोड़ा सा भटक गया है?
आपने बहुत अच्छी बात कही है अनुराधा जी, और मैं आपको इस चीज़ के लिए बधाई देता हूँ। कम से कम मुझे एक पत्रकार ऐसा मिला है जो मुद्दे पे बात कर रहा है। सच्चाई ये है कि बात तो यही होनी चाहिए। अफसोस ये है कि जिन सरकारों को ये जवाब देना चाहिए वो सरकार वो विषय लेके आ रही है जिसका कोई एमसीडी से लेना देना नहीं है।
केजरीवाल सरकार पर आपके पास लगाने के लिए ढेरों आरोप हैं। ये तमाम आरोप, ये इतनी सारी बातें जो आप कर रहे हैं, ये जनता तक क्यों कन्वे नहीं हो पा रही हैं?
लोगों के बीच में एक ऐसी घटना घटती है और उसमें एक आदमी आता है और कहता है कि मैं राजनीति बदलने आया हूँ, नए सपने दिखाए गए। उस समय हो सकता है कुछ कांग्रेस में कमियां रही हैं, जो आपका सवाल है कि हम पहुंचा नहीं पाए, नहीं पहुंचा पाए।
आपका अपना कैडर आप वापस कैसे लेकर आएंगे? एक अध्यक्ष के तौर पर आप पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है।
सो हमने लोगों का दिल जीता है और इसलिए मैं अभी कहता हूँ दिल जीता है दिल्ली जीतेंगे। तो आपने जो बात कही कैडर वापस कैसे आएगा, कैडर तो आ चुका है। बाई इलेक्शन में जुबेर चौहान बांगर से रिकॉर्ड वोटों से जीत के आता है। क्यों आता है? क्यों एक कौम को, एक कम्युनिटी को धोखा दिया अरविंद ने। अरविंद संघ के पूरी तरह से परछाई साबित हो चुके हैं। ये नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधानमंत्री हैं, याद होगा एक नारा देते थे स्वच्छ भारत अभियान। स्वच्छ भारत अभियान की कल्पना करने वाले इस पार्टी के खुद के नेता कार्यकर्ता लेंटर मैनों ने इस एमसीडी को बर्बाद कर दिया, इस स्वच्छ भारत अभियान की हवा निकाल दी। तो bjp पे घोषणाओं के लिए कुछ नहीं है, कुल मिला के वो मोदी जी की तस्वीर लेकर के आ गए। इधर arvind kejriwal कहते अरविंद के पार्षद, अरे अरविंद के पार्षद, आपके भ्रष्ट एमएलए की वीडियोज आ रही है। तो मैंने आज कहा है साफ पानी देंगे, आरओ हम देंगे, हम बीमारी को दूर भगाएंगे। एक पहला कदम है हमारा साफ पानी के प्रयास में, इसलिए स्वास्थ्य को ध्यान में रखते सबसे पहला कदम होगा हर घर आरओ, स्वच्छ पानी, स्वच्छ पानी सेवा है।
चुनाव अब नज़दीक आ चुका है, आप भी समझ रहे हैं कि किस तरह से जनता जो है वो रिस्पॉन्स कर रही है। क्या लग रहा है इस बार नगर निगम में दिल्ली किसकी होने वाली है?
मैं इस आपके चैनल के माध्यम से कह रहा हूँ, कांग्रेस का मेयर बनेगा दिल्ली में, फिर से कांग्रेस की और शीला जी की चमकती, मेरी चमकती दिल्ली बनेगी, ये मैं कहना चाहता हूँ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं दिल्ली तक, मैं हूं आपके साथ अनुराधा तंवर। नगर निगम चुनाव काफी दिलचस्प हो गए हैं, हर रोज विवाद हो रहे हैं, प्रचार भी तेजी पकड़ रहा है। जनता अपना मन बना चुकी है कि इस बार नगर निगम में सत्ता किसके पास जाएगी और जाहिर तौर पर इन तमाम चीज़ों के बीच में नेताओं के मन में भी बहुत कुछ चल रहा है। यही जानेंगे आज दिल्ली प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष anil chaudhary जी से, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
नमस्कार, धन्यवाद।
सर, च-, तैयारियों में तो आप देखिए बहुत ज़्यादा समय रह नहीं गया है, चुनाव नज़दीक है, कितनी मेहनत कांग्रेस ने कर ली है इस बार?
बिल्कुल, हाँ, हम लोग तैयार हैं और हम ख़ास तौर से मैं आपको बता दूं, पिछले तीन साल से हम लोग सड़कों पर ही हैं, लोगों के बीच में हैं। लोग से जुड़े हुए हर मुद्दे को हम सरकार के सामने रख रहे हैं। सरकार की नीतियाँ जो जन विरोधी नीतियाँ उनका विरोध भी कर रहे हैं और यही कारण है कि लगभग दो दर्जन मुकदमे मुझ पर लगे हैं कोविड काल के समय। ये कोई आपराधिक मामले नहीं हैं, जनता से जुड़े हुए मसले हैं। सो मैं कह सकता हूँ, और स्वाभाविक है जब एमसीडी का चुनाव है तो एमसीडी के मुद्दों पर चुनाव होगा, दिल्ली की पहचान को लेकर चुनाव हो रहा है। और इसलिए हमने कहा है कि जो पंद्रह साल एमसीडी में भाजपा रही है और भाजपा के पार्षद जिन्हें लेंटरमैन कहा जाता है, इन पार्षदों ने दिल्ली को, एमसीडी को एक नया नाम दिया, मोस्ट करप्ट डिपार्टमेंट। और इसमें मुझे लगता है सब लोग आ जाते हैं, वो करप्ट लोग जिसमें इनके लेंटरमैन लोग भी हैं, पार्षद लोग भी हैं। तो ये इनके खिलाफ मैं लड़ रहा हूँ। दूसरा, ये दिल्ली की जो आबो हवा अभी भी आप देख रहे हैं, लगभग समय चार बज गए हैं, दिल्ली का प्रदूषण आप देखिए क्या स्थिति है। सो अरविंद जो कहा करते थे, इस शहर को विश्व का नंबर वन शहर बनाऊंगा, ख्याति प्राप्त कराऊंगा, लंदन, पेरिस, सिंगापुर बनाऊंगा, ये क्या बना ये शहर, क्या विश्वास करे जनता? और अरविंद ने जो कहा था क्या वाकई वो शहर बन पाया, इस पे बड़ा प्रश्न है। इसलिए मैं कहता हूँ कि प्रदूषित दिल्ली और bjp की मोस्ट करप्ट एमसीडी जिसको कह रहा हूँ मैं, उसके खिलाफ हमारी मेरी चमकती दिल्ली का हमने संदेश दिया है। शीला जी की दिल्ली, कांग्रेस वाली दिल्ली हमने बनाई थी, उसे हम बनाएंगे, उस पहचान को वापस लेकर के आएंगे, उसी पे हम अपना कैंपेन कर रहे हैं और लोगों के बीच में जा रहे हैं।
चलिए, नगर निगम में सबसे ज़्यादा मुद्दे जो होते थे अब अब तक हमने देखा गंदगी होती थी, साफ सफाई पर लोग जो हैं अपना मन तय करते थे कि किसे वोट करना है। इस बार जो विवाद हो रहे हैं अनिल जी, लगातार एक के बाद एक वीडियोस सामने आ रहे हैं आम आदमी पार्टी से जुड़े हुए और उन पर कंट्रोवर्सी हो रही है, भ्रष्टाचार के आरोप लग रहे हैं दोनों तरफ से, लेकिन आपको लग नहीं रहा कि असल मुद्दों से ये चुनाव जो है थोड़ा सा भटक गया है?
आपने बहुत अच्छी बात कही है अनुराधा जी, और मैं आपको इस चीज़ के लिए बधाई देता हूँ। कम से कम मुझे एक पत्रकार ऐसा मिला है जो मुद्दे पे बात कर रहा है। सच्चाई ये है कि बात तो यही होनी चाहिए। अफसोस ये है कि जिन सरकारों को ये जवाब देना चाहिए वो सरकार वो विषय लेके आ रही है जिसका कोई एमसीडी से लेना देना नहीं है। पर इसके पीछे एक रीज़न है, क्यों नहीं लेके आ रही है। रीज़न ये है कि जो पंद्रह साल से भाजपा एमसीडी में काबिज है, पंद्रह मेयर इन्होंने दिए पंद्रह साल में, तो एमसीडी में कुछ काम तो किया नहीं है। तो स्वाभाविक है जब इनके पास कुछ बताने के लिए नहीं है, उपलब्धि नहीं, उपलब्धियां नहीं है, तो इस तरह के विषय पे बात कर रहे हैं। आज मोदी जी के पोस्टर लग रहे हैं, नरेंद्र मोदी जी के पोस्टर मैं देख रहा हूँ दीवारों पे चिपके हुए हैं। ये नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधानमंत्री हैं, याद होगा एक नारा देते थे स्वच्छ भारत अभियान। स्वच्छ भारत अभियान की कल्पना करने वाले इस पार्टी के खुद के नेता कार्यकर्ता लेंटरमैनों ने इस एमसीडी को बर्बाद कर दिया, इस स्वच्छ भारत अभियान की हवा निकाल दी।
तो जो आपने कहा, जवाब तो इस पे देना चाहिए कि पंद्रह साल में आपने एमसीडी को बनाया क्या? आप अपनी हार टालने के लिए नई नई बातें करके आ रहे हैं, उन फोटोज़ को लगा रहे हैं जिनकी ज़रूरत नहीं है। आप नारा दे रहे हैं जहाँ झुकी वही मकान, हमने तीन हज़ार घर देने की शुरुआत की। अरे ये शुरुआत तो कांग्रेस की है, सुभाष चोपड़ा जी वहाँ के एमएलए रहे और मैं खुद इस बात का साक्षी हूँ क्योंकि मैं भी एमएलए रहा। जो आज मोदी जी भाजपा बात लेकर के आई है, ये बात तो राजीव रत्न आवासीय योजना के माध्यम से कांग्रेस पार्टी 2008 के बाद कर चुकी है। हम योजना लेके आए, फॉर्म भरवाए, राजीव जी के नाम से हमने योजना लॉन्च की, सौ सौ रुपये के फॉर्म भरे गए, उसके बाद मकान बनाए गए। जे एन के तहत आदरणीय मनमोहन सिंह जी और सोनिया जी की सरकार और शीला जी की सरकार ने मिलकर घर बनाए, पर अफसोस आज तक उन लोगों को मकान नहीं दे पाए। आप उस स्कीम को बदलते देते हो, दिल्ली के मुख्यमंत्री उस स्कीम का नाम जो है मुख्यमंत्री आवासीय योजना रख देते हो। तो यहाँ दो बातें आती है, आपको राजीव जी से इतनी नफरत क्यों है? और दूसरा, एक एम ओ ए एग्रीमेंट करते हैं गवर्नमेंट और उस स्कीम को बदल के घर देने की बजाय रेंट पे देने की बात करते हैं। तो bjp पे घोषणाओं के लिए कुछ नहीं है, कुल मिला के वो मोदी जी की तस्वीर लेकर के आ गए। इधर arvind kejriwal कहते अरविंद के पार्षद, अरे अरविंद के पार्षद, आपके भ्रष्ट एमएलए की वीडियोज आ रही है। अस्सी प्रतिशत मंत्री जेल जा चुके हैं या जेल के अंदर हैं, जेल जाने वाले हैं। लगभग अड़तीस एमएलए पर पहले ही संगीन आरोप है, महिला उत्पीड़न का है, अपनी धर्म पत्नियों पे कुत्ता छुड़वाने का आरोप है, चार सौ बीसी फर्जी डिग्री लॉ की मंत्री के ऊपर आरोप दर्ज हैं, एक एमएलए टैंकर माफिया के साथ जेल जा चुका है, वो वहां से निकल के आया हुआ है संगम विहार का। किसी की भी आप कहानी उठा लीजिए। तो ये जो बोल रहे हैं अरविंद के पार्षद, तो अरविंद क्या वैसे पार्षद देंगे जैसे एमएलए दिए? मुझे याद आता है अरविंद का एक रामलीला मैदान में ओथ कार्यक्रम, ओथ सेरेमनी कार्यक्रम, जिसमें अरविंद अपने मंत्रियों को दिखाते हुए कहते एक एक कोहिनूर चुन के लेकर के आया। याद होगा आपको किस तरह के कोहिनूर चुने, एक एक करके इन आठ सालों में सारे कोहिनूर जेल की हवा खा चुके हैं। आज इनके सबसे नियर डियर भरोसेमंद मंत्री एक जेल में है और एक शराब मंत्री है जो जेल जाने वाले हैं। तो ऐसे ही पार्षद, शराब मंत्री सिसोदिया की खुद की चुनी हुई पार्षद, उनकी बहुत ही नज़दीक करीबी प्रिय नेता गीता रावत रंगे हाथों पकड़ी जाती है सीबीआई के द्वारा। सच्चाई यही है अनुराधा जी, ये लोग दिल्ली को लूटने आए हैं, लूट रहे हैं अपने, सिर्फ अपने आरएसएस के एजेंडे पर। ये भी अरविंद अपने कार्यक्रम पे काम कर रहे हैं, कोई लेना देना नहीं है। और <coughs> ऐसा नहीं है तो जवाब दे। अरविंद ने कहा था इस शहर को नंबर वन बनाऊंगा, मुझे नहीं मालूम किस चीज़ को लेकर के बात कही थी, पर आज ये शहर प्रदूषण में नंबर वन, बेरोजगारी में नंबर वन। दिल्ली का जो भाईचारा होता था, जो गंगा जमनी तहजीब होती थी, यूं कहिए आपने कम्युनल पॉल्यूशन भी यहाँ डाल दिया है, आपने राजनीति को दूषित कर दिया है। ये शहर पहचान होती थी शीला जी की, फ्लाईओवर सिटी के नाम से, अच्छी सड़कों से, ग्रीनरी से, नए नए रिज बन रहे थे, नए नए फ्लाईओवर बन रहे थे और पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे काम हो रहा था। तो एक तरफ शीला जी का काम और उनकी एक एक दूरदृष्टि वाली एक सोच थी जो दिल्ली में दिखती थी। और एक अरविंद की सोच है जो केवल भाषणों में, और माफ़ कीजिएगा पता नहीं आप ये दिखा पाएंगे नहीं दिखा पाएंगे, हो सकता है आप इसको कट कर दें, 530 करोड़ के भारी भरकम बजट से सिर्फ अपना चेहरा चमकाने का काम अरविंद कर रहे हैं। तो कैसे कह सकते हैं कि ये शहर नंबर वन बना? आज ये शहर यदि कहीं जाना जा रहा है तो बदनामी में जाना जा रहा है, प्रदूषण में जाना जा रहा है। और देखो, जब प्रदूषण की बात आती है तो मैं ये नहीं कहता हूँ केवल प्रदूषण पानी, हवा या ध्वनि का है, प्रदूषण राजनीति का भी है। और जो इनके वीडियोज़ आ रहे हैं मंत्रियों के मसाज कराते हुए, जेल में बैठे हुए, ये क्या है? जो मंत्रियों पर आरोप लग रहे हैं क्या है? ये राजनीति को प्रदूषित करने वाला ही तो है।
आप ये बताइए मुझे अनिल जी, आपकी सरकार दिल्ली में भ्रष्टाचार के मुद्दे पर घिरी और उसके बाद सरकार चली गई, और उसके बाद दिल्ली के अंदर आम आदमी पार्टी का जिस तरह से राइज हुआ, हमने देखा कि किस तरह से पंद्रह के चुनाव में सड़सठ सीटें मिल गई, बीस के चुनाव में बासठ सीटें मिल गई।
दूसरी तरफ
बावजूद इसके आपके पास दर्जनों मुद्दे हैं गिनाने के लिए कि क्या दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार कर रही है, केजरीवाल सरकार पर आपके पास लगाने के लिए ढेरों आरोप हैं। ये तमाम आरोप, ये इतनी सारी बातें जो आप कर रहे हैं, ये जनता तक क्यों कन्वे नहीं हो पा रही हैं?
देखिए, एक तो आपने जो बात कही शीला जी वाली बात और ये सड़सठ और बासठ सीटें, एक चीज़ समझनी पड़ेगी, पंद्रह साल शीला जी यहाँ थी, अच्छा काम हो रहा था, लोगों के बीच में एक ऐसी घटना घटती है और उसमें एक आदमी आता है और कहता है कि मैं राजनीति बदलने आया हूँ, नए सपने दिखाए गए। उस समय हो सकता है कुछ कांग्रेस में कमियां रही हैं, जो आपका सवाल है कि हम पहुंचा नहीं पाए, नहीं पहुंचा पाए, पर एक व्यक्ति को इतना उस समय सुना गया, तवज्जो दी गई और लोगों ने विश्वास किया, वो व्यक्ति arvind kejriwal था, अन्ना हजारे थे। पर आज आठ साल बाद तो स्वाभाविक है काम की समीक्षा होगी। शीला जी के काम की समीक्षा लोग करते थे। मुझे याद है दो हज़ार आठ में मुंबई ताज पे अटैक हुआ था, याद होगा आपको, वो छब्बीस ग्यारह का दिन था, मैं भी चुनाव लड़ रहा था, आखिरी दिन था और ये कहा जा रहा था कि इसको, हालांकि भाजपा की हमेशा से ही कोशिश रही है कम्युनल रंग दें, आतंकवाद को जोड़ के दें, और उन्होंने बड़ी खुशी मनानी शुरू कर दी थी जीत की। बावजूद उसके दिल्ली के लोगों ने शीला जी के और कांग्रेस के काम पे वोट दिया था और तीसरी बार रिकॉर्ड सीटों से कांग्रेस को जिताया था। ये दर्शाता है कि लोग काम, शीला जी के काम पे मोहर लगाते रहे। लेकिन एक वक्त दो हज़ार तेरह में ऐसा आया जब लोगों ने शायद अरविंद पे विश्वास किया, लेकिन अब आठ साल बाद स्वाभाविक है उनके काम की समीक्षा हो रही है और अरविंद हर मोर्चे पे फेल साबित पाए जा रहे हैं। सबसे बड़ी बात मैं कह दूं, एक बहुत बड़ा वर्ग है जिनको अरविंद ने धोखा दिया है, वो मेरे माइनॉरिटी के मुसलमान भाई हैं, वो मेरे दलित भाई हैं। और मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, आज पूरा ये वर्ग कांग्रेस के साथ आ रहा है जो हमेशा कांग्रेस के साथ खड़ा रहा था, क्योंकि ये वर्ग के लिए तो कांग्रेस पार्टी लड़ती रही है। लेकिन अरविंद ने चोर दरवाजे से bjp की मदद की, चोर दरवाजे से जब आ, इनकी मदद कर दी, लेकिन जब परीक्षा की घड़ी आई तो अरविंद छोड़ के चले गए। याद होगा सी एन आर सी पे उनका बयान, याद होगा शाहीन बाग को लेकर के कही गई टिप्पणी की पुलिस दे दीजिए, एक घंटे में खाली करा दूंगा। मोहम्मद साद के ऊपर एफ आई आर, मरकज को सील कराना, कोरोना काल में मरकज के मरीज, एक बाकायदा कॉलम आता था। दिल्ली जल रही थी, जलाने वाले तो जला रहे थे, congress के लोग उसको बुझाने के लिए कोशिश कर रहे थे। अरविंद कहाँ थे? अरविंद छुप के घर बैठ गए। भगवान भरोसे वर्ड एक बार यूज़ नहीं किया, तीन बार यूज़ किया। अरविंद ने किया, कोरोना फेलियर में किया, दंगों में किया, प्रदूषण में किया। फिर किस लिए मुख्यमंत्री हो आप? शीला जी से कभी सुना? शीला जी ने अपनी संवेदना प्रकट की थी जब कहा था कि भाई मैं भी माँ हूँ, मेरी भी बेटी है, पर किस तरह से उसको पॉलिटिसाइज किया अरविंद ने राजनीति के लिए? तो ये जो राजनीति को दूषित किया है, मैं उसके खिलाफ भी लड़ रहा हूँ। जो भाईचारा, प्यार, मोहब्बत थी, उसको भी डिस्टर्ब किया, पीछे दंगे में लोग मरे, congress के नेता का स्कूल जला, मेरे मुसलमान भाइयों की मस्जिद जली, नाले में हिंदू हो या मुसलमान हो उनकी लाशें मिली, पेट्रोल पंप जला, ये दिल्ली जली। दिल्ली के अंदर जो नफरत का बीज बोया उसके लिए दोषी कौन है? तो ये तमाम चीज़ें इसको ठीक करना बहुत आवश्यक है। इसलिए मैं कहता हूँ कि एमसीडी का मतलब होगा मेरी चमकती दिल्ली, शीला जी वाली दिल्ली।
लेकिन अनिल जी, जो बात आप कह रहे हैं कि जो ये पोल्यूशन है ये सिर्फ वातावरण में नहीं है, ये पॉलिटिक्स में भी घुल चुका है। क्या सोल्यूशन है? क्योंकि हम हर रोज़ देखते हैं नेताओं के इस तरह के बयान आते हैं जिसमें बहुत नफरत होती है एक दूसरे के प्रति। जो नेताओं में सम्मान हुआ करता था वो आज आप देख लीजिए कि किस तरह की भाषा का इस्तेमाल किया जाता है, किस तरह के शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है, किस तरह की संज्ञा दे दी जाती है, और ये तमाम चीज़ें लोगों के पास जब जाती हैं, पहुंचती हैं, आज का समाज, आज का युवा जब इन तमाम चीज़ों को देखता है उस पर क्या असर पड़ता होगा?
बिल्कुल, देखिए यही यही सब बातें तो हैं जिसके लिए हम हम चिंतित हैं, जिसके लिए congress पार्टी चिंतित है। और ये भी केवल दिल्ली नहीं मुल्क में हो रहा है। इसलिए तो राहुल जी भारत जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं। क्यों आखिर उस व्यक्ति को जरूरत पड़ी? लगभग चार हज़ार किलोमीटर की यात्रा हो रही है ये, और लगभग मुझे लगता है तीन महीने पूरे होने जा रहे हैं। कन्याकुमारी से कश्मीर की तरफ बढ़ रहे हैं, आज मध्य प्रदेश में ये यात्रा आगे बढ़ रही है, लोग मिल रहे हैं, अपनी बात कह रहे हैं, अपना दर्द जाहिर कर रहे हैं। लेकिन जो विषय है राहुल जी की इस यात्रा के, वो बेरोजगारी है, महंगाई है, ये वही आपसी सौहार्द, प्यार, मोहब्बत और लोकतंत्र की रक्षा है, संविधान की रक्षा है। इन तमाम मुद्दों पे राहुल जी निकल रहे हैं। तो एक तरफ जहर घोलने वाले घोलते हैं, जहर घोलते हैं। इसलिए मैंने कहा जब दिल्ली में लोग भाषण दे रहे थे, भड़का रहे थे कि हाथ काट देंगे, बाजू काट दो, गर्दन कलम कर दो, क्या क्या नारे भाजपा लोग दे रहे थे। अरविंद चुप थे। अरविंद भी उनकी भाषा का प्रयोग कर रहे थे, अरविंद के लोग भी वही भाषा का प्रयोग कर रहे थे। तो ये जिम्मेवारी राजनेताओं की है। आपको आगे आकर के इस शहर को बचाना चाहिए था, आप बचाने की बजाय छुप के बैठ गए। और मैं सीधे शब्द में कहूँ, एक राजनेता को कसौटी पे खरा उतरने के लिए, यदि परीक्षा की घड़ी पे खरा उतरने की यदि कोई बात आती तो ऐसे ही मौके होते हैं जब उसको सिद्ध करना होता है। तो अरविंद तो वहाँ फेल हो गए। अरविंद ने तो उन लोगों को धोखा दे दिया जो लोग विश्वास करते थे कि नहीं अरविंद हमारी बात कहेगा, हमारी रक्षा करेगा। उल्टा अरविंद ने तो उनको आरोपित कर दिया। आज एक शब्द नहीं बोलते हैं दलित जब विरोधी नीति आती है, जब दलित विरोधी परिसीमन आता है, मंदिर टूट जाता है, अरविंद चुप है। 1509 का मंदिर है जिसको तोड़ा गया। 1956 में congress के नेता के द्वारा उस मंदिर का जीर्णोद्धार हुआ, याद होगा, बहुत बड़े हमारे कदावर नेता रहे मीरा कुमार जी के पिताश्री, उन्होंने उसका जीर्णोद्धार किया बाबू जगजीवन राम ने। लेकिन अरविंद चुप है। पीछे जिस तरह से दलित नेता का इस्तीफा लिया गौतम जी का, तो ये भी प्रश्न उठता है कि दलित के एक बच्चे का तो इस्तीफा आपने सेकंडों में ले लिया, पर सिसोदिया पे तो इतने संगीन आरोप हैं, शराब का घोटाला है, नशे की राजधानी है, पैसे के लेन देन है, पूरी ट्रेल नेक्सस सब कुछ सिद्ध हो गया, हमने किया, वो साबित किया है, आज तक वो मंत्री है, क्यों भाई? और वाल्मीकि जयंती के दिन आप उसको शू कर देते हैं, हटा देते हैं, ये क्या दर्शाता है?
लेकिन उस पर विवाद भी तो काफी हुआ ना। राजेंद्र पाल गौतम की आप बात कर रहे हैं, उनका जो एक वीडियो सामने आया था, जो दीक्षा समारोह का वीडियो था जिसमें वो प्रतिज्ञाएं ले रहे थे, उसको लेकर भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से मोर्चा खोल दिया था दिल्ली सरकार के खिलाफ, और आम आदमी पार्टी गुजरात के कैंपेन में लगी हुई थी, दिल्ली में भी नगर निगम का कैंपेन था, और उसके बाद राजेंद्र पाल गौतम का खुद का स्टेटमेंट आता है कि पार्टी को नुकसान हो रहा है, इमेज खराब करने की कोशिश की जा रही है, इसलिए मैं खुद से इस्तीफा देना चाहता हूँ। लेकिन इस्तीफा दिया, इस्तीफा लिया, लेकिन इस्तीफा हो गया।
दो बातें आपने कही हैं, एक तो जो वीडियो वायरल हुआ, देखिए माफ़ करिएगा, ये बाबा साहब की जो ये शपथ है, ये पार्लियामेंट से लेके हर घर में दलित समाज के और संविधान को मानने वाले लोग हैं। सवाल ये है, चलिए इसने ये बोला, ठीक है, अरविंद ने इस्तीफा दिला दिया। मैं पूछता हूँ अरविंद साहब, आप बाबा साहब की इन शपथों का विरोध करते हो, हालांकि मैं कोई समर्थन नहीं कर रहा हूँ जिसने दोहराया, तो ये बाबा साहब की तस्वीर पीछे लगा के बैठे हो आप, क्यों लगा के बैठे हो आप? यानी कि नौटंकी और ढोंग कर रहे हो आप। ये तो वही हुई, गांधी जी की जरूरत है तो गांधी जी को नमन कर लिया, अन्यथा गांधी जी को उतार के आपने नीचे फर्श पे रख दिया। दूसरा, जो गौतम मिनिस्टर ने किया, जो लैंग्वेज यूज हुई कि मेरे नेता और मेरी पार्टी की छवि खराब हो रही है इसलिए मैं इस्तीफा देता हूँ, तो उनकी भी क्रेडिबिलिटी पे प्रश्न चिन्ह है कि आखिर एक बाबा साहब को मानने वाला व्यक्ति यकायक बाबा साहब को छोड़ के अरविंद के फरमान को मानता है, ये क्या दर्शाता है? ये अरविंद इतना तानाशाही है, किस तरह की डांट मारी होगी गौतम को, मैं मैं शायद अंदाजा नहीं लगा सकता किस तरह से हड़काया होगा, किस तरह से कहा गया होगा। अन्यथा इस तरह से कोई भाषा यूज़ नहीं कर सकते। बाबा साहब के कद को एकदम से आप दरकिनारा करते हुए, बाबा साहब की शपथों को आप दरकिनारा करते हुए आप ये कहें कि मेरे नेता का आ, नाम खराब हो रहा है, मेरी पार्टी का नुकसान हो रहा है। अरे पार्टी का नुकसान है, बाबा साहब जिसने संविधान को बनाया, जिसने एक दलितों को जीने के लिए एक राह दी, उनके अधिकारों के लिए लड़े, और उन्होंने वो बाईस शपथों में एक शपथ ये भी दी ये तो इनको बताना चाहिए था। गौतम जी जो इनके आ, मंत्री ने इस्तीफा दिया तो उन पर भी बड़ा प्रश्न उठा है। पर सवाल ये है कि जो अरविंद कहते हैं, क्या वो सच सच्चाई है कि तमाम दिखावा है, झूठ है, छल है, फरेब है? और इसीलिए आज मैं बार बार ये बात कहता हूँ, हम एक विजन के साथ आए हैं, हम इस दिल्ली को फिर से मेरी चमकती दिल्ली, शिलाजी वाली दिल्ली हम बनाएंगे। उसके लिए मैंने मैनिफेस्टो जारी किए हैं। मैनिफेस्टो के मैं एक एक दो दो बिंदु सामने लेकर के आ रहा हूँ आप लोगों के सामने। कल मैंने हाउस टैक्स की बात की कि पिछला पूरा माफ़, अगला हाफ और गांव संपूर्ण माफ़ और भ्रष्टाचार का सफाया हाउस टैक्स से। आज हमने कहा दिल्ली के अंदर दूषित पानी है, पानी जो फ्री के नाम पे बांटा गया उसमें बीमारियां हैं। तमाम आंकड़े आरटीआई से साबित हो चुका है। कॉलरा, डायरी, डायरिया, टाइफाइड, नमूनिया जैसी बीमारियां इस शहर में फैल चुकी हैं, जो ख़ास तौर से वाटर डिजीज़ यानी पानी के कारण से होती हैं। एक बड़ी तादाद में संख्या में यहाँ मरीज बढ़ गए हैं। लगभग चार साल के अंदर ही चौंतीस लाख पेशेंट बढ़ गए, जिसमें बड़े बड़े अस्पतालों से हमने आरटीआई से जवाब मांगा तो चाहे आईएलबीएस हो, एम्स हो, जीटीबी हो, लाल बहादुर शास्त्री हॉस्पिटल हो, इन तमाम अस्पतालों में जान के हैरानगी होगी लगभग आठ परसेंट से लेके 580 परसेंट तक मरीज बढ़ गए। ये पानी से होने वाली बीमारियां हैं। तो हमने ये कहा है कि जल ही जीवन का नारा हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, तो हम स्वच्छ पानी दें लोगों को। और एमसीडी मुझे लगता है एक ऐसा विभाग है जहां खाद्य से लेकर के इन तमाम चीज़ों पे निगरानी रखता है। तो हमने आज ये घोषणा की है कि लगभग 28 लाख लोगों को हम आरओ वाटर प्योरीफायर लगा के देंगे, क्योंकि स्वच्छ पानी पीने का अधिकार सबको है और पानी से ही जीवन है। स्वच्छ पानी होगा तो स्वच्छ शरीर होगा, स्वस्थ होगा। अभी हो क्या रहा है, गंदा पानी पी रहे हैं, बीमार हो रहे हैं, मजबूरन बाजार से प्रतिदिन तीस रुपए की मिनिमम एक पानी की बॉटल शायद आपको भी पीनी पड़ती होगी खरीद के, आरओ नहीं है तो। पर बहुत सारे ऐसे यंगस्टर्स हैं जो आ, बाहर से आके जॉब कर रहे हैं तो पानी की बॉटल घर में रखते हैं। लेकिन एक बड़ा तबका है जो मार्केट से पानी खरीद के पी रहा है, बगैर ब्रांड का एक छोटा सा भी कोई ब्रांड है वो भी तीस रुपए की लगभग तीस या बीस लीटर की बॉटल लेता है। और ये आप देखें, इसको कैलकुलेट करें, रोज़ाना तीस रुपये और महीने में तीस दिन होते हैं, लगभग नौ सौ रुपये। साल में इसको आप गुणा करेंगे तो लगभग दस हज़ार आठ सौ रुपये खर्च कर रहा है पानी के ऊपर। और बीमारी अलग, अस्पताल अलग। तो जब इतना पैसा, और ये जो परिवारों की मैं बात करूं, अट्ठाईस लाख ऐसे परिवार हैं जो इस पानी से प्रभावित हैं। और ये पानी का जो खेल चल रहा है ये टैंकर माफिया है, ये पानी माफिया है, ये एक, एक बड़े रिश्वतखोर लोग, राजनेता और अधिकारियों का एक बड़ा ग्रुप है और ये मिलके चल रहा है डिपार्टमेंट से, तो उसको मैंने तोड़ना है। तो मैंने आज कहा है साफ पानी देंगे, आरओ हम देंगे, हम बीमारी को दूर भगाएंगे। एक पहला कदम है हमारा साफ पानी के प्रयास में। इसलिए स्वास्थ्य को ध्यान में रखते सबसे पहला कदम होगा हर घर आरओ, स्वच्छ पानी। स्वच्छ पानी सेवा है ये, ये कोई मुफ्त, ये कोई आप मान लीजिएगा ये फ्री भी वाली कैटेगरी नहीं है। ये स्वास्थ्य को लेकर के दिया गया एक सहयोग है और ये congress की सरकार एमसीडी में आएगी, ये कदम उठाया जाएगा स्वास्थ्य की दृष्टि से। हर उस घर को, हर उस व्यक्ति को जिसको स्वच्छ पानी की ज़रूरत है वो हम देंगे।
अनिल जी, आप बतौर अध्यक्ष congress पार्टी में अगर हम देखें दिल्ली के अंदर तो आपके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और उतना ही बड़ा चैलेंज भी है, क्योंकि दूसरी तरफ अगर हम देखते हैं तो भारतीय जनता पार्टी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे का इस्तेमाल कर रही है निगम के चुनावों में, और एक कैडर जो है वो फिक्स है bjp की तरफ, जो बहुत ज़्यादा हटता नहीं है। congress की बात करते हैं तो congress का जो वोट शेयर है वो जिस तरह से कम हुआ है और वो वोट शेयर हमें दिखाई दिया है जाता हुआ आम आदमी पार्टी की तरफ। आपका अपना कैडर आप वापस कैसे लेकर आएंगे? एक अध्यक्ष के तौर पर आप पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है।
देखिए, एक तो मैं पार्टी का शुक्रगुजार हूँ जिसने मुझे इस लायक समझा है, पर मुझे जीवन में राजनीति में सत्ताईस साल हो चुके हैं। मैं दो बार पार्षद रहा, एमएलए रहा, तो पार्टी ने जिम्मेवारी दी है और दिल्ली को मैं समझता हूँ, दिल्ली के इस ग्रामीण पृष्ठभूमि से आता हूँ। दिल्ली लास्ट गांव कोना है नोएडा बॉर्डर पे, दल्लूपुरा में वहाँ का निवासी हूँ, तो किसान फैमिली से भी हूँ, छात्र राजनीति की है, तो मैं समझता हूँ। आपने जो बात की कैडर की, आठ साल अरविंद को हो गए और मैं समझता हूँ अब लोग जान चुके हैं, ख़ासतौर से जो दलित और जो माइनॉरिटी समाज ने इस पर बढ़ चढ़ के विश्वास किया था, आज वो सब वहाँ से लौट करके congress पे आ गया है। और ये केवल आपके चैनल पे बोलने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, पीछे याद होगा एक बाई इलेक्शन हुआ था, उन बाई इलेक्शन में जो परसेंटेज पे आप सवाल पूछ रहे हैं, बेशक 2020 में हम लोग तीन परसेंट, ढाई परसेंट, चार परसेंट पे थे, लेकिन उस चुनौती के समय में जब कोरोना आया था तब congress के कार्यकर्ता बेशक चुनाव हार गए हों, लेकिन हमने हौसला नहीं हारा था, हमने हिम्मत नहीं हारी थी, हम लोगों के बीच में थे, लोगों की मदद कर रहे थे, इसलिए हमने आओ मदद का हाथ बढ़ाएं, सेवाएं की, राशन की सेवा की, congress की रसोई की सेवा की, प्रवासियों को घर भेजा, मदद दी, मदद ली। एक तरफ से मदद आई, दूसरी तरफ हमने मदद दी। उस रोल में हम लोग थे, कार्यकर्ता थे, नेतागण थे। ऑक्सीजन की क्या मारा मारी थी, दवाइयों पे कालाबाजारी थी, हर मुद्दे पे कांग्रेसी कार्यकर्ता ज़मीन पर था। और ये दौर वो था जब फरवरी में चुनाव हारते हैं और मार्च में लॉकडाउन लगता है। सो हमने लोगों का दिल जीता है और इसलिए मैं अभी कहता हूँ दिल जीता है, दिल्ली जीतेंगे। तो आपने जो बात कही कैडर वापस कैसे आएगा, कैडर तो आ चुका है। बाई इलेक्शन में जुबेर चौहान बांगर से रिकॉर्ड वोटों से जीत के आता है। क्यों आता है? क्योंकि एक कौम को, एक कम्युनिटी को धोखा दिया अरविंद ने। अरविंद संघ के पूरी तरह से परछाई साबित हो चुके हैं। अरविंद पूरी तरह से संघ के सहयोगी नहीं, हिस्सेदार साबित हो चुके हैं, इसलिए वो जान चुके हैं।
दलित समाज की झाड़ू से एक इमोशनल नाता दिखा करके वोट लूटी गई, पर क्या हुआ? आप दलित समाज के जो चेहरे हैं, बेशक किसी भी दल में हो, आप उनको अपने घर पे द्वार पे एक गिलास पानी तक नहीं पिलाते। ये रवैया क्या दिखाता है? ये रवैया संघ का रवैया है। वीर सिंह धींगान, अमरीश गौतम, जय किशन, लिलोठिया जी, हम सब लोग गए। क्या आप में एक इतनी कटसी नहीं है कि एक ऐसे दलित समाज के वर्ग के जो नेता रहे जिन्होंने उनकी लड़ाई लड़ी है, कई सफ़ाई कर्मचारी भी थे, आप उनको एक बार बुला के सुन लें, ये क्या दर्शाता है? फिर उसके बाद एक के बाद एक के बाद आप, चाहे वो मंदिर टूटा हो, चाहे परिसीमन रहा हो, या एमसीडी के अंदर ठेकेदारी प्रथा खत्म करने की बात हो, हर मसले पर अरविंद चुप रहे तो जग ज़ाहिर हो चुका है कि दलित विरोधी अरविंद है, माइनॉरिटी विरोधी अरविंद है, दिल्ली विरोधी अरविंद है, नारे के विपरीत काम कर रहे हैं और संघ के सहयोगी साबित हो रहे हैं। तो मैं पूरी तरह से आश्वस्त हूँ। और ये मुझे कल भी देखा कितनी तादाद में लोगों ने ज्वाइन किया कांग्रेस को। डॉक्टर परवेज मियाँ साहब बड़े चेहरे रहे कांग्रेस के समय में, फिर यहाँ चले गए। आज उन्होंने माना कि गलत हुआ है, डेली ज्वाइनिंग हो रही है। कल भी मेरे यहाँ ज्वाइनिंग है कुछ नेताओं की।
दो चीज़ें हैं, आपकी पार्टी में भी कुछ नेता ज्वाइन कर रहे हैं और दूसरी तरफ आपकी पार्टी से भी कुछ नेता दूसरी पार्टियों में ज्वाइन कर रहे हैं। एक आरोप जो कांग्रेस पार्टी पर अक्सर लगता है और जो arvind kejriwal और उनकी पार्टी लगाती आई है, वो ये कि कांग्रेस को वोट देने का मतलब है कि भारतीय जनता पार्टी को वोट देना।
देखिए, अरविंद क्या आरोप लगाते हैं, इसका बड़ा उदाहरण तो मैं देता हूँ। शीला जी पे बारह हज़ार पेज की चार्जशीट जाहिर की थी, दिखाया था, कहाँ है वो चार्जशीट, क्यों नहीं डाला जेल में? कहा कि कांग्रेस के नेताओं को जेल में डालूँगा। अनुराधा जी, ये गुमराह करने वाले बयान थे। मैंने कहा वो वक्त था जब लोग अरविंद की बातों पे विश्वास कर रहे थे, आज वो दौर नहीं है, सच सामने आ चुका है। सच यही है कि इनके अस्सी परसेंट मंत्री जेल के अंदर हैं या जेल के बाहर हैं, जेल जाने वाले हैं। अड़तीस एम एल ए पे संगीन आरोप है, तीन एम एल ए के नाम और जुड़ गए हैं जो रिश्वत ले रहे थे टिकट के बदले। एक एम एल ए पिटता दिखाई दे रहा है, सड़क पे भगा भगा के पीट रहा है, इनकी पार्षद रंगे हाथों पकड़ी जा रही हैं। ये तो bjp के भी बाप निकले करप्शन में, ये तो bjp से भी चार कदम आगे हैं। और अरविंद बगैर पोर्टफोलियो के सीएम है। समझ में आता है आपको खेल क्या है? मैं बताता हूँ, खेल ये है, अपने मंत्रियों को दे दिया कि आप लूटो, मैं पाक साफ रहता हूँ, मैं बच के रहता हूँ, तुम्हें मैं नहीं हटाऊंगा, मैं बचा के रखूँगा। इसलिए एक हवाला कारोबारी जो सत्येंद्र जैन जेल में, वो पैसे को ठिकाने लगाता है, ज़मीन खरीदता है, पैसा इधर उधर करता है। पैसा लूटता कौन है, इकट्ठा कौन करता है? मनीष सिसोदिया। पैसा इकट्ठा कौन करता है? जो दूसरे मंत्री हट चुके हैं। कोई चार सौ बीसी के मुकदमे में अंदर जा रहा है, फर्जी डिग्री में जा रहा है। तो ये जो करेक्टर हैं, ये करेक्टर जब मेरी पार्टी के बारे में ये बोलते हैं तो मुझे अब ऑनेस्टली बताऊं तो मुझे अब दुख नहीं होता है, मुझे हंसी आती कि अरविंद ये बोल के एक बार आपने कर लिया, कांट की हाड़ी एक बार चढ़ती, बार बार नहीं चढ़ती।
चलिए आखिरी सवाल अब अनिल जी, चुनाव अब नज़दीक आ चुका है, आप भी समझ रहे हैं कि किस तरह से जनता जो है वो रिस्पॉन्स कर रही है, क्या लग रहा है इस बार नगर निगम में दिल्ली किसकी होने वाली है?
मुझे पूर्ण रूप से विश्वास है, मैंने तीन साल से सड़कों पे देखा है और जो उम्मीदवार हमने उतारे हैं ये वो लोग हैं जिन्होंने कोरोना काल में जनता की सेवा की, मदद दी और जो कार्यक्रम था आओ मदद का हाथ बढ़ाएं, उसमें जी जान से जुटे रहे। बहुत सारे साथी मेरे आज नहीं हैं, संक्रमित हुए, उनका देहांत हो गया, शहीद हो गए। मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, शौकत राणा जी जैसे हमारे कार्यकर्ता ब्लॉक अध्यक्ष थे, नहीं रहे। कई नेता हमारे जो इस संक्रमण में सेवा करते हुए, ये नहीं कि संक्रमण से सेवा कर रहे थे और आज मेरे बीच में नहीं है। तो ये जो सेवा भाव है, जो लोगों की लड़ाई, लगभग दो दर्जन मुकदमे मुझ पे हैं, किसके लिए हैं? वन एटी एट के मुकदमे मैंने यही किसी को राशन खिलाया, किसी को खाना खिलाया, किसी की आवाज़ उठाई, किसी की पोल खोली, सरकारों को जगाया, तो कानून का प्रयोग किया गया, मुझ पर मुकदमे दर्ज किए गए। करिए आप, मुझे उससे कोई डर नहीं है। सो मैं इस नाते कह रहा हूँ, जो धोखा दिल्ली की जनता को दिया, खासतौर से मेरी माइनॉरिटी के मुसलमान भाई हों, चाहे मरकज़ का इशू हो, मोहम्मद साद का इशू हो, सी एन आर सी का हो, दंगे का इशू हो, अरविंद की चुप्पी, भाजपा के द्वारा तय की गई सब बातें, एमसीडी को बर्बाद करना हो, इस शहर को प्रदूषित करना हो, इन तमाम बातों के आधार पर अब मुझे कम से कम इतना तो विश्वास हो गया है जो फ़ोन आते हैं कि नहीं भाई कांग्रेस की तरफ हम जा रहे हैं और कांग्रेस को हम जिता रहे हैं। तो मैं इस आपके चैनल के माध्यम से कह रहा हूँ, कांग्रेस का मेयर बनेगा, दिल्ली में फिर से कांग्रेस की और शीला जी की चमकती, मेरी चमकती दिल्ली बनेगी, ये मैं कहना चाहता हूँ।
चलिए, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको अनिल जी, और चुनाव नज़दीक है, परिणाम भी सात तारीख को आ ही जाएगा। सात तारीख को क्या परिणाम आता है ये तो सात तारीख को ही पता चलेगा। लेकिन anil chaudhary साहब हमारे साथ थे और लंबा इंटरव्यू हुआ, काफ़ी सारे सवालों पर जवाब भी दिए खुलकर। देखना होगा कि इस बार कांग्रेस दिल्ली के अंदर नगर निगम चुनावों में क्या कमाल करती है, क्योंकि लंबा वक्त हो गया है संघर्ष करते हुए कांग्रेस पार्टी को दिल्ली में। अब देखते हैं कि जो बात कह रहे हैं anil chaudhary साहब, जो मेहनत कर रही है कांग्रेस पार्टी लोगों के बीच जाकर, उसका क्या असर होता है। कैमरामैन रंजीत के साथ अनुराधा तंवर, दिल्ली तक।